आज मैं 10 डिफरेंट सनस्क्रीन्स का review आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि हम देख सकें which is the best sunscreen for summer in India. Dry skin, oily skin and combination skin type के लिए सबसे अच्छा sunscreen कौन सा रहेगा ये जानने के लिए मैं इन sunscreen को हाफ ऑफ द फेस पर अप्लाई करके आपको दिखाऊंगी वन बाय वन। मैं वन फिंगर रूल यूज़ करूँगी ताकि हम देख सकें कौन सा sunscreen कैसे ब्लेंड होता है, किसी का वाइट कास्ट तो नहीं है, गर्मियों के लिए सबसे अच्छा कौन सा रहेगा, ड्राई स्किन के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा या oily skin के लिए, और sunscreen से रिलेटेड सारी जानकारी भी आपको दूंगी, इनका प्राइस क्या है, क्या इनमें एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको मिलते हैं। सो जानने के लिए stay tuned till the end and let's get into the video. First I have Renee SPF 50 Glow Screen Sunscreen, जिसमें UVA/UVB Protection के साथ PA four plus भी है, hyaluronic acid and vitamin C भी है। इस पर लिखा है ये ऑल स्किन टाइप सूटेबल है और इसकी Matte Finish है। तो चलो इसको ट्राई करते हैं। यहाँ पे मैंने एक फिंगर लिया है sunscreen का और इसको हाफ ऑफ द फेस पे अप्लाई करके जैसे मैं ब्लेंड करना शुरू कर रही हूँ, आप देख रहे हो इतनी आसानी से ये चेहरे के ऊपर मर्ज नहीं हो रहा है। फैला तो लिया है मैंने इसको हाफ ऑफ द फेस पर, लेकिन फिर भी इसको ब्लेंड करने में थोड़ा सा समय लग रहा है। तो मैंने इसको चेहरे के ऊपर इवनली स्प्रेड करके हल्का सा ब्लेंड करने की कोशिश की। जब ये ब्लेंड नहीं हो पा रहा था तो इसको मैंने चेहरे के ऊपर एक दो मिनट के लिए छोड़ दिया और फिर उसके बाद दोबारा ब्लेंड करने की कोशिश की and then it blended into my skin. तो ये sunscreen अगर आप टू या थ्री फिंगर्स भर के पूरे चेहरे पर लगाओगे तो आपको कम से कम दो से तीन मिनट का टाइम इसको देना पड़ेगा स्किन के ऊपर अच्छे से सेट होने के लिए। इनिशियली आपको लग सकता है कि हल्का सा वाइट कास्ट है, बट इवेंचुअली ये इसका जो शेड है वो स्किन के हिसाब से ही सेट हो जाता है। So it has completely matched my skin tone, कोई वाइट कास्ट तो नहीं है, लेकिन इसकी फिनिश मेरी ड्राई स्किन के ऊपर भी काफ़ी डूई निकल के आ रही है। तो इसका Matte Finish वाला क्लेम जो है उसके साथ तो मैं एग्री नहीं करूँगी। However it's very glowing looking sunscreen, तो इसको ड्राई स्किन के लिए आप डेफिनेटली चेक कर सकते हो। इसका प्राइस है थ्री सेवेंटी नाइन रुपीज़, जिसमें आपको फिफ्टी एम एल क्वान्टिटी मिलती है। Next I have Jovees Herbal Sun Guard SPF 60 PA triple plus three in one matte lotion paraben free sunscreen, जिसका प्राइस है चार सौ पच्चीस रुपये, जिसमें आपको हंड्रेड एम एल क्वान्टिटी मिलती है। नाउ यहाँ पे मैं इसका एक फिंगर पूरा भर के sunscreen का चेहरे के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ हाफ ऑफ द फेस पर। जैसे ही मैंने इसको ब्लेंड करना शुरू करा, you can see कि ये काफ़ी ज़्यादा थिक कंसिस्टेंसी का sunscreen होने की वजह से blending is not that easy. Instantly skin के अंदर मर्ज नहीं होगा ये, ये थोड़ा टाइम लेगा। वन फिंगर इस sunscreen के साथ आप फुल फेस और उसके साथ साथ नेक पार्ट को भी कवर कर सकते हो, because that much amount of this sunscreen will be very easy to blend in और उसके साथ आपको कोई वाइट कास्ट भी नहीं दिखेगा। And this is a long lasting sunscreen, मैंने इसको ट्राई किया हुआ है। लेकिन अगर आप दो या तीन फिंगर भर के sunscreen की लगाने जाओगे तो आपको पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लग सकता है, क्योंकि ये इतनी आसानी से फिर ब्लेंड नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने इसको चेहरे के ऊपर स्प्रेड करा, ब्लेंड कर रही हूँ and you can see it's looking very white. तो अगेन मैं इसको दो तीन मिनट तक स्किन के ऊपर रहने दे रही हूँ और फिर मैंने इसको दोबारा से ब्लेंड करा। स्लाइट सा, very slightly you will see a subtle white cast initially, जो धीरे धीरे स्किन में मर्ज हो जाता है।
However इसकी भी फिनिश कम्प्लीटली मैट नहीं है। summer में आप इस sunscreen को यूज़ कर सकते हो if you have dry skin, but oily skin वाले you can avoid it. Next is Dot and Key watermelon cooling sunscreen with SPF 50। इसके कुछ क्लेम्स भी हैं। ये बेटर विटामिन डी एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, इसका कोई वाइट कास्ट नहीं है। ये UVA UVB rays के साथ साथ ब्लू लाइट से भी प्रोटेक्शन देने में हेल्प करता है। इसका प्राइस है 445 रुपीज़, जिसमें आपको 50 ग्राम क्वान्टिटी मिलती है। तो चलो इसको भी टेस्ट करते हैं। First of all it's a very runny and liquidy sunscreen. इसका भी एक फिंगर मैंने लिया है और हाफ ऑफ द फेस पर जैसे ही मैंने इसको ब्लेंड करना स्टार्ट करा, इट ब्लेंडेड वेरी ईजीली। ये स्किन के ऊपर बहुत हल्का लगता है, इसको ब्लेंड करने में ज़्यादा एफर्ट नहीं लगता, स्प्रेड भी ईजीली होता है, मर्ज भी स्किन में बहुत ईजीली हो जाता है। This is one sunscreen, one of the sunscreen जो आप झटपट एक मिनट के अंदर भी स्किन के ऊपर जब ब्लेंड करोगे तो ये स्किन में मर्ज हो जाएगा। गर्मियों के लिए ये sunscreen काफ़ी अच्छा है। ये oily या combination skin के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो। It depend how you prep your skin. So this is one sunscreen which can go for dry, oily and combination skin as well. Next is Dr. Sheth's Ceramide and Vitamin C Sunscreen SPF 50 PA triple plus. इसके भी कुछ क्लेम्स हैं। It's an anti-pollution, anti-visible light, protect against UVA and UVB. इस sunscreen में 1% ceramides and 2% vitamin C complex के साथ 1% hyaluronic acid and mineral and organic filters भी हैं। तो इसका भी वन फिंगर मैं ले रही हूँ। ये हल्की सी थिकर कंसिस्टेंसी का sunscreen है। स्प्रेड हो जाता है चेहरे के ऊपर बहुत ही आसानी से। इनिशियली आपको लगेगा कि हाँ काफ़ी वाइट लग रहा है, बट अगेन इसका भी जो वन फिंगर अमाउंट है, अगर आप इसको पूरे चेहरे पर यूज़ करते हो then you might feel like कि हाँ ये चेहरे के ऊपर जल्दी ब्लेंड हो रहा है और जल्दी मर्ज हो गया है, but half of the face के लिए वन फिंगर की क्वांटिटी कुछ ज़्यादा ही लग रही है यहाँ पे मुझे। ये sunscreen मैं ऑलरेडी दो बार ख़त्म कर चुकी हूँ and this is the third one. ये विंटर्स के लिए मेरा ज़्यादा फेवरेट है। गर्मियों में आपको थोड़ा स्टिकी फील दे सकता है if you have oily skin. Even for my dry skin, I find it little heavy on my skin. So गर्मियों के लिए मैं इसको साइड पे रखती हूँ, but for winters this is one of the best sunscreen to try for. Next I have another Dot and Key sunscreen. ये है vitamin C plus E super bright water light SPF 50 PA triple plus sunscreen. UVA UVB plus blue light से प्रोटेक्शन देता है। बेटर विटामिन डी रिसेप्टर्स हैं इस sunscreen में, कोई वाइट कास्ट नहीं है। इसका प्राइस है 445 रुपीज़, जिसमें आपको 50 ग्राम क्वांटिटी मिलती है। And again you can see this is a very very light weight sunscreen. इसको अगर आप Watermelon sunscreen के साथ कंपेयर करोगे तो इसकी कंसिस्टेंसी और भी ज़्यादा रनी है और ये और भी ज़्यादा जल्दी से स्किन के ऊपर ब्लेंड होके मर्ज हो जाता है। मैंने इसको सबसे पहले विंटर्स में ट्राई करा था and then I tried this one in summers. ये मुझे एक यूनिवर्सल sunscreen लगता है जो सर्दियों और गर्मियों में भी यूज़ कर सकते हैं।
Skin ज़रूर मेरी काफ़ी डूई लग रही है, but eventually it settle down on my skin very beautifully. Light weight sunscreen है, that's why this can be used by even oily skin type. Next is Nykaa SkinRX Ultra Matte Dry Touch SPF 50 PA triple plus sunscreen, जो आज की वीडियो में मैं सबसे पहली बार अपनी स्किन पर ट्राई कर रही हूँ। इस पर मेंशन है कुछ क्लेम, ये स्किन ब्राइटनिंग कॉम्प्लेक्स के साथ है, वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट है, मिनरल फिल्टर्स हैं और एंटीऑक्सीडेंट है। तो इसका एक फिंगर निकाला मैंने sunscreen का, जैसे ही चेहरे के ऊपर मैंने ब्लेंड करना शुरू करा, I notice something, it was feeling very smooth on my skin. ये एग्जैक्टली मुझे एक सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर के जैसे लग रहा था स्किन के ऊपर। And then when I just turn the back of packaging and started reading the ingredient, and the second ingredient is dimethicone, which is a silicone. So it's a silicone based sunscreen, तो definitely you can try out if you have oily skin और if you have nose area which gets very oily in summer. बहुत easily blend हुआ, कोई white cast नहीं है। It was not feeling heavy and it was feeling very smooth. My skin was feeling extremely smooth. So if you have oily skin type, I think you should check out Nykaa SkinRx Ultra Matte Dry Touch Sunscreen. However, the feel is not that ultra matte, okay? It can look matte, but it's not too drying out matte. So oily skin people, this is the sunscreen for you. Next is again another Dot and Key sunscreen. ये है Blueberry Hydrate Barrier Repair Sunscreen. Long lasting skin को मॉइस्चर देता है। SPF 50 PA 4+ है इसमें, Broad Spectrum है, इसमें हाइलुरोनिक एसिड के साथ 5 डिफरेंट सेरामाइड्स भी हैं। इसका भी प्राइस है 445, जिसमें 50 ग्राम क्वांटिटी मिलती है। एंड ये वाला जब वन फिंगर sunscreen मैंने चेहरे के ऊपर ब्लेंड करना स्टार्ट करा, then I felt blending is easy, it's merging into my skin, but this one is very much hydrating and dewy on my skin. और ये वाला sunscreen कोई वाइट कास्ट तो नहीं देता है, काफ़ी ग्लोइंग फील भी दे रहा है, but I do felt like कि ये विंटर्स का sunscreen रहेगा। In summer this can feel too oily even for my dry skin, so I will not use this Dot and Key sunscreen for this summer season. Next sunscreen which we are testing for the best summer sunscreen in India is from the brand Innisfree. Innisfree का tone up no sebum sunscreen SPF 50 और PA 4+ के साथ आता है। This is a matte finish sunscreen जिसका प्राइस है 1400 रुपये। ये सबसे महंगा sunscreen है जो मेरे पास है इस वक्त। जब मैंने इसका वन फिंगर चेहरे के ऊपर अप्लाई करा, पहले तो इसमें मुझे स्लाइटली सा स्किन कलर जैसा पीची टिंट दिखाई दिया, and when I started blending it, it was completely white on my skin. I tried my best to blend it out, लेकिन ये मुझे एग्जैक्टली वही पुराने सनस्क्रीन्स की याद दिलाता है जब हमारे पास इतने सारे ऑप्शंस नहीं थे।
No white cast वाले sunscreens के, तब ज़्यादातर sunscreen इतना ज़्यादा वाइट कास्ट ही देते थे, बट ये वाला sunscreen जब मैंने लगाया it was giving a lot of white cast. फिर मैंने सोचा चलो इसको भी थोड़ा टाइम देती हूँ, I just leave it for five minutes on my skin, but even after five minutes my skin was looking white. So एक तो इसको ब्लेंड करना काफ़ी एफर्ट वाला काम लगा मुझे स्किन के ऊपर। फिनिश इसकी डेफिनेटली मैट है, but it gives a hell lot of white cast and I will avoid it. Next is a recent launch. This is Nivea Sun UV Face Shine Control Instant Mattifying Effect Sunscreen with SPF 50, UVA, UVB high protection ये देता है। इसका प्राइस है फाइव डबल नाइन और ये sunscreen मैं कंप्लीट review ऑलरेडी मेरी शॉर्ट्स में शेयर कर चुकी हूँ। And let me tell you, blending is not a problem at all with this sunscreen. You can see it here, कोई इसका वाइट कास्ट नहीं है। द ओनली कंसर्न जो इस sunscreen के साथ मुझे लगा वो यही कि इसकी फिनिश मैट नहीं है। इस पर मैट लिखा है but it's not giving out a matte finish. Best sunscreen for summer की कैटेगरी में नेक्स्ट sunscreen मेरे पास है from the brand Quench. This is their Bravocado daily defence tinted sunscreen S P F fifty P A triple plus. इसमें four different shades option available है। यह है shade medium. Now tinted sunscreen has gone viral a lot on internet. Even Dot and Key ने भी अपना tinted sunscreen लॉन्च करा and every new brand is coming up with their tinted sunscreen. और ये वाला tinted sunscreen मेरे पास पिछले एक साल से है and I have not used it a lot. Reason being because अगर मुझे मेकअप करना है I prefer using a makeup product, और अगर मैं sunscreen लगा रही हूँ I prefer only a sunscreen. Like I will not compromise on my sunscreen with a makeup product. Same way मैं अपने मेकअप के लिए सिर्फ एक tinted sunscreen पर रिलाई नहीं रहना चाहूँगी। So I think this is a more useful product for persons who go out every day, college going girls और वर्किंग वुमेन्स, हो सकता है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो। But if you are a stay at home mom like me, I don't prefer using this one. ऐसी कोई खास कमी नहीं है इस प्रोडक्ट में, बट द थिंग इज़ कि मेरे डेली रूटीन में इसका पर्पस फिट नहीं होता। सो, इन सब में से best sunscreen कौन सा है summer के लिए? वेल, मेरा फेवरेट sunscreen वोट तो जाता है dot and key sunscreen को, क्योंकि वो मुझे काफ़ी लाइट वेट लगते हैं। हाउएवर, आपका फेवरेट sunscreen कौन सा है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। That's all for this video. Thank you so much for watching.